आज हम सिर्फ चार अंडा और एक कप soyabean से बनाएंगे एक टेस्टी सब्जी। ये लंच रेसिपी बहुत ही हेल्दी और झटपट बनके तैयार हो जाएगा। soyabean और एग्स में हाई क्वालिटी प्रोटीन पाया जाता है। स्वाद ऐसा कि सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। किचन में आसानी से मिलने वाले इंग्रेडिएंट से बनाएंगे ये सब्जी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने ले लिया है छह सात लहसुन, एक टुकड़ा अदरक, दो मीडियम साइज के प्याज, एक टमाटर, दो आलू, चार अंडा और एक कप soyabean. अब हम एक प्रेशर कुकर में सभी soyabean डाल लेंगे और डालेंगे चार अंडा। आप एग ज़्यादा या कम अपने फैमिली मेंबर्स के हिसाब से ले सकते हो। और आलू डाल लेंगे, फिर दो ग्लास पानी डालेंगे और एक चम्मच नमक। अब प्रेशर कुकर को बंद करके मैं दो सीटी लगा लूंगी। दो सीटी लगा लेने के बाद फिर एक प्लेट में निकाल लूंगी। अंडे बॉईल हो चुके हैं दोस्तों। बॉइल्ड आलू को भी मैंने छील के काट लिया है। अब सभी अंडों को चाकू से ऐसे आधा काट लूंगी सर्कुलर मोशन में, ताकि जो मसाले का टेस्ट है वो अंदर तक पहुंचे और हमें बहुत लजीज अंडे खाने को मिले। देखिए इस तरीके से काट लेना है। ये डिज़ाइन देखने में भी अच्छा लगता है, काफ़ी यूनिक लगता है। जब तक आप ये सब करोगे उस दौरान बॉइल्ड soyabean को पानी में भिगो के रख देना करीबन पाँच मिनट के लिए। ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम soyabean को धो लेंगे। ऐसे निचोड़ के दूसरे बोल में रखेंगे। अच्छी तरह से हमें निचोड़ना है। फिर जो बचा हुआ पानी है उसे फेंकेंगे नहीं, बल्कि पौधों में डाल देंगे। अब एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा सरसों तेल, जस्ट फ्राई करने लायक तेल, एक अदरक का टुकड़ा, पाँच छः लहसुन और रफली चॉप्ड प्याज। फिर एक चम्मच नमक डाल के फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा भूनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस एक मिनट के लिए भून लेना है। फिर टमाटर ऐड कर देंगे। इसे भी सिर्फ एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि जो सब्जी का कच्चापन है वो चला जाए। ओवरऑल सब कुछ दो मिनट जैसा भूनना हो गया है। अब मैं एक प्लेट में सभी सब्जी निकाल लूँगी। निकाल के इसे साइड में रख दीजिए ठंडा होने के लिए, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। अभी हम बॉइल्ड अंडों को एक कटोरी में लेंगे, डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी, फिर टॉस कर लेंगे इस तरह। आप चाहो तो हाथों से भी अच्छे से मिला सकते हो। अब हम अंडों को भी सेम तेल में दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में एक प्याज रह गया है, जल्दी से हटा लेती हूँ। जब अंडे ऐसे गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाए तब इन्हें अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, फिर लेंगे बॉइल्ड आलू जो हमने पहले से काट के रखा था और धुला हुआ soyabean. फिर इसमें भी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और दो चम्मच हल्दी डाल के मिला लेंगे। जब ये पीला पीला दिखने लगे इसका मतलब हमने अच्छे से मिला लिया है और हल्दी ने भी अपना कमाल दिखा दिया है। अब इन्हें कढ़ाई में डाल के उसी तेल में फ्राई करेंगे दो तीन मिनट के लिए। तेल अगर कम हो गया हो तो थोड़ा सरसों तेल और ऐड कर दीजिए। फिर जब तक ये पक रहा हो तब तक क्विकली मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक बोल में लो एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला।
बीच बीच में soyabean आलू को हिलाना मत भूलना, बीच बीच में हिलाना ज़रूर। अब मसाले में डालेंगे एक चम्मच हल्दी और थोड़ा सा पानी डाल के मिला लेंगे। हमारा मसाला तैयार है। अब कढ़ाई से soyabean और आलू निकाल लेंगे अलग कटोरी में। तो सभी चीज़ें तो ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। अब टाइम है सबको एक साथ पकाने का। उसके लिए एक कढ़ाई में थोड़ा सरसों तेल डालेंगे और एक टीस्पून जीरा। तब तक हम प्यूरी तैयार कर लेंगे। शुरू में जो प्याज और टमाटर अलग ठंडा होने रखा था ना, उन्हीं को अब मिक्सचर जार में डालेंगे और फिर एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, पेस्ट बन चुका है। बहुत ही फाइन पेस्ट बना है और मैं आपको उठा के दिखाती हूँ, आपको भी ऐसा ही पेस्ट बनाना है। अब इस पेस्ट को कढ़ाई में डाल देंगे, फिर करीबन एक मिनट तक पकाएंगे। हिला डुला के अच्छे से भून लेने के बाद जो मसाला हमने तैयार किया था वो भी डाल देंगे। फिर एक और मिनट तक प्यूरी को पकाएंगे। अब थोड़ा सा मिठास के लिए डालेंगे एक चम्मच चीनी। आपको नहीं पसंद तो मत डालना, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ट्राई कर सकते हैं, टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। अब सभी फ्राई किए हुए अंडे डाल देंगे, फ्राइड soyabean और आलू को भी डाल देंगे और सभी को प्यूरी के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अब बारी है ग्रेवी बनाने की। ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। जितना पतला ग्रेवी आपको चाहिए उतना पानी डाल सकते हो, मैंने ज्यादा पानी नहीं डाला है। अब पाँच मिनट तक इसे ढक के पकाएंगे, बीच बीच में आप हिलाना जरूर। लास्ट में एक चम्मच घी डाल देंगे ऊपर से, बहुत टेस्टी लगेगा। अब सर्व कर दो soyabean अंडा करी प्लेट में। इसे राइस के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो। बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी सब्जी है। देखो मैं काट के दिखा रही हूँ, बहुत सॉफ्ट बना है। इसे आप झटपट गेस्ट के लिए बना सकते हो, बच्चों को भी काफी पसंद आएगा। अगर रेसिपी अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करना मत भूलना। अपने सभी फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर करो और वीडियो को लाइक कर दो, बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए रेसिपी के साथ।